अस्सलाम वालेकुम guys, welcome back to my YouTube channel good food kitchen. आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ chicken karahi की बहुत ही क्विक और इजी सी recipe जो कि आप सिर्फ 25 मिनट के अंदर तैयार कर लेंगे और बहुत ही लाजवाब जायका बनेगा इसका। तो ये एक One pot recipe है जो कि क्विक और इजी तरीके से तैयार होगी। एक पोट लेंगे, उसमें हम डालेंगे वन कप ऑयल का, साथ ही उसमें ऐड कर देंगे हम garlic one tablespoon. Garlic add करने के बाद में इसे थोड़ी देर के लिए पकाएंगे कि थोड़ा सा कच्चापन जो है Garlic का वो थोड़ा सा ख़त्म करेंगे इसमें से। और फिर उसके बाद में जब बबल ज़रा आने स्टार्ट हो जाएंगे तो हम इसमें ऐड कर देंगे chicken. ये वन kg chicken की recipe है। वन kg chicken आप इसमें ऐड कर देंगे विद बोन वाला। बहुत ही आसान और लाजवाब सी recipe है। अगर आपके कोई गेस्ट आ जाते हैं घर में तो ये आप बहुत आराम से बना सकती हैं आसानी के साथ। जब chicken को ये कलर आ जाएगा, बहुत ज़्यादा गोल्डन कलर नहीं इसे हमने देना, बस इतनी बुनाई करनी है कि इसकी स्मेल अच्छे से ख़त्म हो जाए और हल्का सा गोल्डन कलर इसके ऊपर जब आ जाए तो उसके बाद में आप इसमें ऐड कर देंगी टमाटर। टमाटर वन kg जो है वो ऐड करेंगी आप इस कढ़ाई में। उसके बाद में सब्ज़ मिर्चें तकरीबन आठ, थोड़ी मोटी कटी हुई सब्ज़ मिर्चें इसमें हम आठ नौ के करीब ऐड कर देंगे। बहुत ही जायकेदार recipe है। ज़ीरा धनिया इसमें आप थोड़ा सा कूट के या क्रश करके वो वन tbsp ऐड कर देंगे। याद रखिएगा उसका पाउडर नहीं बनाना। उसके बाद Chilli Flakes जो हैं वो हम इसमें वन tsp ऐड कर देंगे। Salt इसमें चला जाएगा, नमक जो है वो वन tsp चला जाएगा। नमक थोड़ा कंट्रोल करके डालिएगा इसमें। नमक ऐड करने के बाद में हम इसे अच्छे से भुनाई करेंगे थोड़ी देर के लिए, ताकि सारी चीज़ें जो है chicken के साथ अच्छी तरह से मिक्स हो जाएं। झटपट से बनने वाली ये recipe खाने में भी उतनी ही है। इस ढक्कन से मैंने ढक दिया तकरीबन आठ मिनट के लिए। और देखिए टमाटर जो है वो सारे गल चुके हैं और उसका जो ऑयल है वो बिल्कुल अलहदा हो चुका हुआ है। इस पॉइंट पे हम आग थोड़ी सी तेज़ कर देंगे और इसमें ऐड कर देंगे वन कप योगर्ट का। अब योगर्ट ऐड करने के बाद में इसमें हम ऐड कर देंगे ज़ीरा धनिया का पाउडर वन tsp. Garam Masala भी इसमें ऐड करेंगे तकरीबन वन tsp. ये दोनों चीज़ें ऐड करने के बाद में हम इसकी फिर अच्छे से भुनाई करेंगे तेज़ आंच के ऊपर। इस पर आग जो है वो आप मीडियम ना रखिएगा, तेज़ आंच के ऊपर दही के साथ इसकी अच्छे से भुनाई करेंगे हम तीन से चार मिनट तक।
25 मिनट में तैयार होने वाली ये recipe बहुत ही मज़ेदार बनती है। अब ढक्कन से इसे ढाँप देंगे हम तीन से चार मिनट तक। देखें ऑयल जो है वो सेपरेट हो चुका है और कढ़ाई जो है वो सर्व करने के लिए बिल्कुल रेडी है इस टाइम। देखें बहुत ही माउथ वाटरिंग सी ये इसकी ग्रेवी है और बहुत ही मज़े की ये कढ़ाई तैयार होती है, बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल की। अब इसे मैं Garnish कर दूंगी सब्ज़ धनिए के साथ। अगर आपके घर अचानक मेहमान आ जाते हैं तो आप इस chicken karahi को बहुत आराम से एक पोट में बना सकती हैं और अपने मेहमानों को इम्प्रेस कर सकती हैं। अब जूलियन जो है अदरक वो काट के इसमें वो डाल दें थोड़ा सा। अदरक डालने के बाद में इसमें अगर आप चाहें तो थोड़ी सी सब्ज़ मिर्चें भी काट के ऐड कर सकती हैं Garnish के लिए। घर की रोटी के साथ खाएं या तंदूर की रोटी के साथ खाएं, बहुत ही मज़े की ये chicken karahi तैयार होगी कि आपके मेहमान भी इम्प्रेस हुए बगैर नहीं रह पाएंगे। अगर आपको recipe अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन बटन को प्रेस कीजिएगा ताकि आने वाली वीडियो रिसीव हो सकें। अल्लाह हाफिज़।